Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
आप सुन रहे हैं रेडियो खांची 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं doctor Madhuri Rajak, associate professor, Hindi विभाग, रांची विमेंस कॉलेज, रांची। आज मैं स्नातकोत्तर तृतीय सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में शामिल श्याम नारायण पांडे की रचना हल्दी घाटी के प्रथम सर्ग का कथ्य लेकर उपस्थित हुई हूँ। हल्दी घाटी एक प्रबंध काव्य है। इस काव्य को प्रारंभ करने से पूर्व कवि पाठकों को संबोधित करते हुए कहते हैं, पाठक तुम भी सुनो कहानी, आंखों में पानी भरकर होती है आरंभ कथा अब, बोलो मंगल कर शंकर। कवि श्याम नारायण पांडे द्वारा रचित हल्दी घाटी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर आधारित प्रबंध काव्य है। हल्दी घाटी राजपूतों की वह पावन बलिदान भूमि है जिसके शौर्य एवं तेज की भव्य गाथा से इतिहास के पृष्ठ रंजित हैं। हल्दी घाटी का विश्व प्रसिद्ध युद्ध मेवाड़ सम्राट वीर महाराणा प्रताप की राजपूती सेना और अकबर की मुगल सेना के बीच हुआ था। इस युद्ध में कई राजपूत योद्धाओं ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। यह वह समय था अकबर के साम्राज्य की जब स्थापना हुई थी। अकबर पूरे भारत में एक छत्र शासन स्थापित करना चाहता था। इसी दरमियान उनकी नज़र महाराणा प्रताप के राज्य मेवाड़ पर भी थी। वीर महाराणा प्रताप राजपूत सिसोदिया वंश के शासक थे। उन्हें अपनी जन्मभूमि मेवाड़ से आगाध प्रेम था। वे मेवाड़ की गरिमा को बचाए रखना चाहते थे। अपने राज्य की प्रजा एवं महिलाओं की इज्जत आबरू की चिंता उन्हें निरंतर थी। इसलिए वे अपनी जन्मभूमि को किसी भी कीमत पर अपमानित होते देखना नहीं चाहते थे। इस संदर्भ में कवि लिखते हैं, सुनता हूँ वह जगा हुआ था, सुनता हूँ वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से, सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से। हल्दी घाटी के प्रथम सर्ग में उसी वीर भूमि में से संबंधित वीर सेनापति महाराणा प्रताप की वीरता का वर्णन किया गया है। हल्दी घाटी की लड़ाई एक प्रकार से अस्मिता की लड़ाई थी। यह जननी जन्मभूमि की रक्षा का प्रश्न था। जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी। कवि श्याम नारायण पांडे उसी युद्ध भूमि और वीर महाराणा प्रताप की वीरता का बखान इस काव्य में करते हैं। हल्दी घाटी वही वीर भूमि थी जहाँ शौर्य से भरे महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के बीच युद्ध हुआ था। आज यह भूमि महातीर्थ बन गई है, क्योंकि यहीं से अंधकार को प्रकाश में बदलने की अर्थात तमसो माँ ज्योतिर्गमय की शुरुआत हुई थी। इस काव्य के माध्यम से कवि ने उस पावन भूमि को नमन किया है। वे सेनापति महाराणा प्रताप की समाधि से अत्यंत प्रेरित थे और उसे प्रेरणा का स्रोत बनाना चाहते थे, क्योंकि महाराणा प्रताप को किसी भी कीमत पर मेवाड़ पर अत्याचार बर्दाश्त नहीं था। इसलिए कवि इस काव्य के माध्यम से उनकी वीरता का गुणगान करते हुए लिखते हैं, बगडोली है यही, यहीं पर है समाधि सेनापति की। बगडोली है यही, यहीं पर समाधि है सेनापति की। महातीर्थ की यही वेदिका, यही अमर रेखा स्मृति की। कवि ने पाठकों का आह्वान किया है कि वीर सेनापति से प्रेरित होकर उन्हें भी अपनी मर्यादा की रक्षा के लिए आगे आना है और देश की बलिवेदी पर कुर्बानी के लिए सदैव तत्पर रहना है। अतः आज भी उस कुशल योद्धा से देश के युवाओं को सीख लेने की आवश्यकता है। इस बारे में कवि कहते हैं, आज यही पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ, आज यहीं इस सीध सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ। वीर सेनापति के शौर्य रूप को देखकर संपूर्ण प्रकृति भी उनके शौर्य गाथा का बखान कर रही थी। शीतल हवा का झोंका, सूर्य की सुनहरी किरणें प्रकृति के सौंदर्य का गान है। विजयादशमी के इस सुअवसर पर यह युद्ध हो रहा था। कवि लिखते हैं, विजयादशमी का वासर था, उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने, उछल पड़े ताजे ताजे। दोनों पक्ष भीषण युद्ध के लिए तैयार थे। उनमें विष के कण घुल रहे थे। दोनों एक दूसरे पर आक्रमण करने के लिए उतावले हैं। मेवाड़ देश के सैनिकों की कटारें खनखनाने लगी। नागिन के समान डसने वाली तलवारें झंझना उठी। महाराणा प्रताप की सेना केसरिया वस्त्रों से, वानों से सुशोभित होकर हाथों में भाला थामे हुए मानो दुश्मनों का आखेट करने के लिए तैयार खड़ी थी। वीरों के मन में जोश भरने हेतु महाराणा प्रताप भी अपने सेनापति शक्ति सिंह के साथ युद्ध के लिए तैयार थे।
मगर यह क्या? शक्ति सिंह जो राजपूत वंश का था, इस युद्ध में विधर्मी हो जाता है और अकबर की सेना का साथ देता है। राजपूत होते हुए भी वह कुल का नाशक बन जाता है तथा अपने भाई प्रताप के खिलाफ खड़ा हो जाता है। युद्ध प्रारंभ होते ही भयंकर रूप धारण कर लेता है। चारों ओर मारो कांटों की आवाज़ का कोलाहल मच जाता है। खून की नदियाँ बहने लगती हैं। दुश्मन एक दूसरे का शिकार करने के लिए जानवरों की तरह भागने लगते हैं। युद्ध की इस विभीषिका का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं, चीता यह, वह बाघ, शेर वह, शोर हुआ, आखेट करो। चीता यह, वह बाघ, शेर वह, शोर हुआ, आखेट करो। छेको छेको हृदय रक्त ले, निज बरछे को भेंट करो। युद्ध स्थल रक्त की लालिमा से लाल हो जाता है। हर तरफ़ से विरोधियों को अपनी ओर आते हुए देखकर महाराणा प्रताप शेर की भांति इस युद्ध में प्रवेश करते हैं। उनकी तलवार चमक उठती है। कई दुश्मनों को मौत के घाट उतारते हुए वे विजय राह में अग्रसर होते हैं। विरोधियों से मिले हुए शक्ति सिंह और महाराणा प्रताप एक ही कुल के होते हुए भी एक दूसरे के खून के प्यासे बन जाते हैं। भाई भाई के बीच युद्ध की स्थिति बन जाती है। महाराणा प्रताप बार बार शक्ति सिंह को सावधान करते हैं और उसे एहसास कराने की कोशिश करते हैं कि शक्ति सिंह ने अपने कुल के साथ विश्वासघात किया है। कवि प्रताप के माध्यम से उसकी वीरता का बखान करते हुए या उन दोनों के बीच मित्रता या भाई के रिश्ते को कायम रखने के लिए भी और युद्ध की विभीषिका का वर्णन करते हुए कहते हैं, हम भी सिंह सिंह तुम भी हो, हम भी सिंह सिंह तुम भी हो, पाला भी है आन पड़ा, आओ हम तुम आज देख लें, हम दोनों में कौन बड़ा। शक्ति सिंह और महाराणा प्रताप के बीच दुश्मनी बढ़ी, दोनों एक दूसरे पर वार करने को तत्पर थे। दोनों के बीच अस्मिता की लड़ाई शुरू हुई। शक्ति सिंह के धोखे का जवाब देने के लिए वीर महाराणा प्रताप कुल की मर्यादा एवं गरिमा को बचाए रखना चाहते थे। अतः दोनों के अंदर क्रोध चरम पर था और इस क्रोध का परिणाम यह युद्ध था। इस युद्ध का वर्णन करते हुए कवि आगे लिखते हैं, है के हिन हिन हुंकारों से, है के हिन हिन हुंकारों से, भीषण धनु टंकारों से, कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। युद्ध प्रारंभ भी हुआ और प्रत्येक क्षण युद्ध की स्थिति बदलती गई।
आक्रोश से भरे इन दोनों योद्धाओं को रोकने वाला कोई नहीं था। लोग डरे सहमे दूर से देखने लगे। दोनों को रोकने की हिम्मत किसी में नहीं थी। वन देवी भी इनके युद्ध को देखकर विह्वल थी। दोनों का यह हाल देख वन देवी थी उर फाड़ रही। भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही। दोनों भाई के युद्ध को देखकर नारायण भी हैरान थे। वे दोनों के इस युद्ध को रोकना चाहते थे। दोनों को समझाते हुए वे कहते हैं कि ये युद्ध सिसोदिया कुल का धर्म नहीं है। वे शक्ति सिंह को राजपूत कुल का कलंक मानते हैं, क्योंकि शक्ति सिंह ने जो कर्म किया था वह अक्षम्य था। नारायण कहते हैं, राजपूत कुल के कलंक, अब लज्जा से तुम झुक जाओ। शक्ति सिंह तुम रुको रुको, राणा प्रताप तुम रुक जाओ। हल्दी घाटी का यह युद्ध और निर्णायक रहा। युद्ध समाप्त हुआ, मगर संघर्ष समाप्त नहीं हुआ था। भविष्य में फिर से संघर्ष को अंजाम देने के लिए राणा प्रताप एवं उनकी सेना युद्ध स्थल से हटकर पहाड़ी प्रदेश में आ गई। इस समय वे जंगल की खाक छानते रहे। बड़ी कठिनाई से राणा प्रताप को समय व्यतीत करना पड़ा, फिर भी उन्होंने साहस नहीं छोड़ा। युद्ध भूमि में प्रताप का शौर्य और रण कुशलता देखते ही बनती थी। इस भीषण युद्ध में अपने घोड़े चेतक पर सवार होकर प्रताप द्रुत गति से शत्रु की सेना के बीच पहुंचकर उन्हें तितर बितर करने में सफल रहे। असंख्य मुगल सैनिकों से घिरने एवं घात सहने के बावजूद प्रताप अपने वंश की मर्यादा को बचाए रखने में कामयाब रहे। कवि ने इस सर्ग के माध्यम से पाठकों का आह्वान किया है कि आज उस वीर सेनापति महाराणा प्रताप से प्रेरित होकर उन्हें भी अपने देश की मर्यादा की रक्षा हेतु आगे बढ़ना है। देश के लोगों को उस कुशल योद्धा से सीख लेने की आवश्यकता है। इस प्रकार हल्दी घाटी काव्य के प्रथम सर्ग में कवि Shyam Narayan Pandey ने हल्दी घाटी युद्ध की विभीषिका एवं मेवाड़ सम्राट महाराणा प्रताप के वीर चरित्र का अत्यंत सुगढ़ता से वर्णन करते हुए लिखा है। गया बंध पर गया न गौरव, गया बंध पर गया न गौरव, अपनी कुल परिपाटी का यह विरोध भी कारण है भीषण रन हल्दी घाटी का। धन्यवाद।